नमस्कार अदाब सस्रिकाल दोस्तों बिग बॉस सीजन 15 का ग्रैंट फिनाले एपिसोड 16 जनवरी 2022 को होने वाला है ऐसे में आप सभी दर्शकों के सामने लेकर आये हैं बिग बॉस सीजन 15 के घर के अंदर टॉफ 5 कंटेस्टेंट के नाम कौन-कौन से वो कंटेस्टेंट है जिन्होंने टॉफ 5 में अपनी जगा बनाई है हमारे इस लिस्ट में आप सभी दर्शकों को यही बात बताएंगे पूरे विस्तार से लेकिन इससे पहले चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को आप सब्सक्राइब कर ले पहले आप सभी दर्शकों को टॉफ 5 कंटेस्टन के नाम बताया थे उन में से बड़ा उलट फेर हुआ है बड़ा चेंजस हुआ है इस टॉफ 5 लीस्ट में अब किसने जगा बनाई है किस कंटेस्टन की कितनी रैंकिंग है सारी की सारी बातें बताएंगे और टॉफ 1 और तू में कौन कौन है ये भी हम आपको बताएंगे सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं पांचवे नंबर से तो पांचवे नंबर पर बड़ा उलट फेर हुआ है पांचवे नंबर पर आ गए है उमर रियाज जी हां उमर रियाज पांचवे नंबर पर आ गए हैं उमर रियाज को काफी नुकसान हुआ है आप सभी दर्शकों को बताना चाहते हैं दोस्तों कि कभी उमर रियाज जो है टॉप थ्री में हुआ करते थे यानि कि तीसरे पोजिशन पर हुआ करते थे चौते पोजिशन पर हुआ करते थे लेकिन पूरे के पूरे हपते के परफॉरमस के बाद उमर रियास को ओडियंस ने 500 नमबर पर रखा है अब चौते नमबर पर कौन आए तो चौते नमबर पर है प्रतीक सहचपाल जिनके परफॉर्मेंस को दर्शकों ने बहुत ज़ादा पसंद किया बहुत ज़ादा प्यार दिया तेजस्पी प्रकाश और प्रतीक सहचपाल की जो दोस्ती है भाई बहन का जो रिष्टा है उनको ओडियंस ने काफी ज़ादा प्यार दिया सनेह दिया इसी के चलते प्रतीक सहचपाल जो है चौते नमबर पर है अब तीसरे पायदान पर कौन है तो तीसरे पायदान पर लंबी चलांग बारी है शमीता शटी ने जी हाँ शमीता शटी ने लंबी चलांग बारी है शमीता शटी जहां उन्हें बोलना होता है वहाँ वो बोलती है जहां उन्हें नहीं बोलना होता वहाँ वो बिल्कुल भी नहीं बोलती करन कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश अब आपको बताना चाहते हैं दोस्तों कि दोनों के वीच में जो वोटो का अंतर था वो तो पहले काफी नगर्णिय था लेकिन अब वोटो का फासला जो है वो बढ़ता चाह रहा है तेजस्वी प्रकाश का पलड़ा भारी होता चाह रहा है करन कुंदरा पर और करन कुंदरा दूसरे पैदान पर है जी हाँ ये बड़ी अपडेट जो है वो निकल कर सामने आ रही है तो नमबर वन पर है तेजस्वी नमबर टू पर है करन कुंदरा नमबर तीन पर है शमीता शटी नमबर चार पर है प्रतीक सहचपाल और मैं अपने कमेंट के जरे जरूर बता सकते हैं आज के खास स्रेपोर्ट में